Hello and welcome dear student. आज हम लोग प्रश्नावली तीन दशमलव पाँच का पहले प्रश्न का चौथा देखेंगे और सभी वीडियो को देखने के लिए इसके पीछे बना हुआ है थ्री पॉइंट फोर वगैरह का, ठीक है। आपको इस चैनल पर जो है कि संपूर्ण प्रश्नावली अर्थात संपूर्ण पाठ का जितने भी पाठ इसमें हैं, पंद्रह पाठ है अर्थात पंद्रह अध्याय है, सभी पाठों का जो है कि सभी प्रश्नों के हल और उनके जो कंसेप्ट हैं, थ्योरी है, थ्योरी सहित आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं चौथा प्रश्न क्या दिया है। X minus three y minus seven equal zero, three x minus three y minus fifteen equal zero, ठीक है, ये लिखा हुआ है। अब इसको हमको हल करना है। तो देखिए पहले का चौथा है, ठीक है, पहले का चौथा है। पहला समीकरण है x minus three y minus seven equal zero, ठीक, ये समीकरण एक हो गया। अब क्या दिया हुआ है, three x minus three y minus fifteen equal zero, ये हो गया समीकरण दो हो गया, ठीक है। कितना हो गया, ये हो गया समीकरण दो। अच्छा, तो अब देखिए, अब देखते हैं हम लोग, अब ये दोनों समीकरण है, इन दोनों समीकरणों का a one x plus b one y plus c one equal zero, a two x plus b two y plus c two equal zero के साथ तुलना करते हैं। तो देखिए जब तुलना करेंगे तो a one b one c one, a two b two c two, इन सब के मान हमको क्या-क्या प्राप्त होते हैं आप लोग देखिए। ए वन का मान देखिए कितना आएगा, समीकरण एक का इस वाले समीकरण से तुलना कीजिए। ए वन का मान देखिए एक्स के गुणांक में है वन, बी वन का है माइनस तीन, सी वन का है माइनस सात। उसी तरह ए टू का मान तीन है, बी टू का मान माइनस तीन है, सी टू का मान माइनस पंद्रह है। ओके, अच्छा, अब तीनों का अनुपात हम लोग निकालते हैं, जैसा कि पिछले वाले प्रश्नों में हम लोग पिछले वीडियो में किए थे। बी वन बी टू का अनुपात minus three upon minus three, ठीक है। सी वन सी टू का अनुपात ये अगर आपका आ गया, ये आपका आ गया वन, और सी वन सी टू का अनुपात माइनस सात minus seven upon minus fifteen, ये आपका आ गया सेवन अपान फिफ्टीन। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर देखते हैं कि ए वन और ए टू का जो रेशियो या अनुपात है वह b one upon b two के रेशियो या अनुपात के इक्वल नहीं है, ठीक है। जब इक्वल नहीं है तो यहाँ पर हमें क्या होगा, युग्म के समीकरणों के युग्म के या युग्म का कह सकते हैं, युग्म का अद्वितीय हल प्राप्त होगा। ठीक है, अद्वितीय हल प्राप्त होगा। तो इस स्थिति में उसने प्रश्न में कहा है कि जब भी अद्वितीय हल प्राप्त होने की संभावना है तो आप इसे वज्र गुणन विधि से हल कीजिए। तो अब देखिए, अब हम लोग इसको वज्र गुणन विधि से हल करते हैं। वज्र गुणन विधि से हल करने पर किसको, समीकरणों के युग्म को, एक और दो को। तो देखिए x B one B two के जगह पर क्या है, बी वन बी टू के जगह पर आपको दिख रहा होगा साफ साफ माइनस तीन माइनस तीन। सी वन सी टू के जगह पर क्या है, माइनस सेवन माइनस फिफ्टीन, ठीक, वाई लिखेंगे। ए वन ए टू के जगह पर क्या है, one three. B one B two की जगह पर माइनस थ्री माइनस थ्री। अब देखिए यहाँ पर लिखेंगे एक्स अपॉन माइनस थ्री का इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, माइनस थ्री फाइव जा फिफ्टीन, सॉरी फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, तो माइनस माइनस प्लस ये हो गया फोर्टी फाइव। फार्मूले का माइनस थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन प्लस हो गया और यहाँ माइनस है, माइनस ये आएगा सेवन ट्वेंटी वन हो गया, equal y upon seven three जा twenty one minus twenty one minus फार्मूले का फिफ्टीन वन जा fifteen minus fifteen, one upon three one जा थ्री माइनस थ्री माइनस फार्मूले का, ठीक है। अब आपका हो गया कितना, थ्री थ्री जा नाइन माइनस नाइन हो गया, ठीक। तो आ गया x upon forty five minus twenty one. तो फोर्टी फाइव में से जब आप ट्वेंटी वन माइनस करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, आपके पास आएगा twenty four, x upon twenty four आ गया, ठीक है। अब उसी तरह, अब उसी तरह यहाँ पर देखिए माइनस बाहर है माइनस अंदर है, प्लस हो गया plus fifteen minus twenty one plus fifteen कितना होगा, माइनस सिक्स होगा। वाई अपॉन ये हो गया आपका माइनस सिक्स, वन अपॉन फिर उसी तरह देखिए वन अपॉन कितना होगा, माइनस थ्री है minus minus plus, minus three plus nine कितना हो जाएगा, माइनस थ्री प्लस नाइन हो गया आपका सिक्स, ठीक है। माइनस थ्री प्लस नाइन आपका हो गया सिक्स। अच्छा, एक्स वाले को इसके साथ ले लीजिए, वाई वाले को फिर इसके साथ, तो x upon twenty four equal one upon six हो गया तथा y upon minus six equal one upon six हो गया। एक्स क्रॉस मल्टीप्लिकेशन उधर भेज दिए, twenty four into one upon six तथा y equal minus six into one upon six, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया फोर टाइम, आ गया एक्स इक्वल फोर तथा ये हो गया y इक्वल माइनस वन, ठीक है। ये आपका आंसर आ गया। आंसर कितना आया, x का वैल्यू फोर आ गया और y का वैल्यू कितना आ गया, माइनस वन आ गया, ओके।